नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके 20 जनवरी को सीएम हेमंत सोरेन से ईडी पूछताछ करेगी। इस पूछताछ से एक दिन पहले 19 जनवरी को आदिवासी संगठन प्रदर्शन करेंगे। यह प्रदर्शन राजभवन के पास होगा। प्रदर्शन में शामिल होने राज्य के 8 से अधिक जिलों से आदिवासी लोग आएंगे। वहीं इस प्रदर्शन को 6 आदिवासी संगठनों का समर्थन है। इस बीच कार्मिक सचिव वंदना दादेल की ओर से ईडी को लिखी गई चिट्ठी का जवाब प्रवर्तन निदेशालय ने दिया है। ईडी की ओर से जिस लहजे में जवाब दिया गया है उसे सरकार की मुश्किलें बढ़ा दी है। कार्मिक सचिव वंदना दादेल की ओर से ईडी को लिखी गई चिट्ठी को निदेशालय ने गैरकानूनी कहा है। निदेशालय ने कहा कि इस तरह की चिट्ठी जांच को प्रभावित करने वाला है। ईडी ने उस अधिकारी का नाम भी पूछा जिसके कहने पर चिट्ठी भेजी गई। ईडी की चिट्ठी में स्पष्ट लिखा हुआ है कि राज्य सरकार केंद्र की ओर से दी गई इन शक्तियों को प्रभावित करने के लिए कोई कानून या नियम नहीं बना सकती है। एक और ईडी के जवाब ने सरकार को सकेत में डाल दिया है, तो वहीं दूसरी ओर ईडी के खिलाफ आंदोलन की तैयारी की गई है। राजभवन के समक्ष आंदोलन होगा। इसकी घोषणा केंद्रीय सरना समिति ने की है। समिति के अध्यक्ष अजय तिर्की ने कहा कि आदिवासी सीएम को अस्थिर करने की साजिश है। आदिवासियों और जनता में इस बात का काफी रोष है। ऐसे में राज्य के आदिवासी संगठन शुक्रवार को राजभवन के समक्ष प्रदर्शन करेंगे। ईडी कार्रवाई के खिलाफ गांव तक नाराजगी की बात जेएमएम के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य कह चुके हैं। 16 जनवरी को प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर जेएमएम के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि राज्य में ईडी जिस तरह से काम कर रही है उससे राज्य में रोष बढ़ रहा है। जनता समझ रही है कि सरकार को बदनाम करने की कोशिश हो रही है। आज गांव-गांव में इस बात का आक्रोश है। उन्होंने कहा कि लोगों में जो आक्रोश है वह कहीं विभत्स रूप न ले ले। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।